जब जब चुनाव आते हैं, सियासी गलियारों से खबरें आना शुरू हो जाती हैं। बंगाल के हाई प्रोफाइल चुनावों के बाद अब देश के सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश में 2022 में चुनाव होने हैं। उत्तर प्रदेश की गद्दी पर बैठना माने देश का सबसे बड़ा राज्य अपने हाथ में लेना। बीजेपी अभी इस गद्दी पर विराजमान है, वहीं सपा भी अपना एड़ी चोटी का जोर लगा रही है, तो वहीं अब यूपी के मुखिया योगी आदित्यनाथ की हाईकमान के साथ बैठकें शुरू हो गई हैं। दलों को लुभाने और नेताओं को तोड़ने का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। वहीं इन सब के बीच एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। हालांकि ये खबरें सूत्रों के हवाले से हैं, अभी इसमें कोई भी आधिकारिक पुष्टि सामने नहीं आई है। तो चलिए बात करते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी अटकलों पर। पिछले कुछ दिनों से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और भारतीय जनता पार्टी के केंद्र नेतृत्व के बीच तनातनी की अटकलें चल रही हैं। सियासी हलकों में इसका कारण उत्तर प्रदेश में नेतृत्व परिवर्तन और कैबिनेट विस्तार बताया जा रहा है, लेकिन इसके पीछे एक और कहानी सामने आ रही है। सूत्रों के मुताबिक अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा नेतृत्व उत्तर प्रदेश का विभाजन कर अलग पूर्वांचल राज्य बनाने पर विचार कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी और पूर्व नौकरशाह ए के शर्मा को उत्तर प्रदेश भेजने और उन्हें विधान परिषद का सदस्य बनाने को भी इसी से जोड़कर देखा जा रहा है। शर्मा कुछ समय से प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र वाराणसी में कोरोना प्रबंधन संभाल रहे हैं। जानकारों के मुताबिक अगर पूर्वांचल बना तो गोरखपुर भी नए राज्य में ही आएगा, जो कि योगी का गढ़ है। योगी उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2017 तक पांच बार गोरखपुर से लोकसभा सांसद रहे हैं। योगी गोरखपीठ के महंत भी हैं, जहां इसका केंद्र गोरखपुर में ही है। पूर्वांचल में 23 से 25 जिले और 125 विधानसभा सीटें हो सकती हैं। सूत्रों के मुताबिक पूर्वांचल में गोरखपुर समेत 23 से 25 जिले शामिल हो सकते हैं। इसमें करीबन 125 विधानसभा सीटें होंगी। कहा जा रहा है कि इन पहलुओं को लेकर योगी खेमा सहमत नहीं है। गौरतलब है कि अलग पूर्वांचल, बुंदेलखंड और हरित प्रदेश की मांग लंबे समय से चली आ रही है। शाह से मिले थे योगी। उत्तर प्रदेश में बिगड़ती बीजेपी की स्थिति को सुधारने के लिए अमित शाह ने कमान एक बार फिर अपने हाथ ले ली है। तो वहीं योगी आदित्यनाथ ने गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। यहां उनकी करीब डेढ़ घंटे तक शाह के साथ मीटिंग हुई। योगी नड्डा से भी मिले, जिसके बाद वो मोदी से भी उन्होंने मुलाकात की। बताया जा रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार और अगले साल होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर योगी ये मुलाकातें कर रहे हैं। शाह ने अनुप्रिया पटेल के साथ भी की मुलाकात। तो दोस्तों, यहां पर उठते हैं दो बेहद ही जरूरी सवाल।
पूर्वांचल क्षेत्रों में बीजेपी की स्थिति कुछ ठीक नहीं है। ऐसे में अलग राज्य बनाने पर बीजेपी और कैसे समीकरण सामने लाएगी और किस हद तक गठबंधन के फॉर्मूले का प्रयोग करेगी। तो दोस्तों, यहाँ जो दूसरा सवाल ये उठ रहा है कि योगी आदित्यनाथ अब किस प्रदेश के मुखिया होंगे, नए बन सकने वाले पूर्वांचल के या हरित प्रदेश के? हमें बताएं क्या है आपके यानी आम जन के मन में। लिखिए हमें अपनी राय। जय हिंद। मुद्दों की इस भीड़ में, खबरों के इस दौर में क्या है आपके मन की बात? मुद्दे उठाएंगे हम और जानेंगे आम जन का मन।